तो आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगी सर्वाइकल रेडिक्यूलोपैथी के बार में यानि गर्दन में दर्द के साथ साथ आपको हाथ में जंजनाटी, सुनापन, वेकमजोरी महसूंस होती है जिसकी वज़े से काफी आपको घर में काम करने में दिक्कत आ सकती है तो आज मैं इस वीडियो में आपको कुछ बैस्ट एक्सेसाइजिस और कुछ बैस्ट स्ट्रेचिस बताऊंगी जो आप घर पे आराम से कर सकते हैं आपके इस तकलीफ पर आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा देखें जरूरी नहीं है कि यह जो दर्द आ रहा है या जो सुनापना महसूस कर रहे हैं अपने हाथ में वो गर्दन में जो डिस्क है जो गद्धी है वो भार आने की वज़े से भी होता है उस दबाव के कारण भी यहां पर हमें जर्जनाटी सुनापन महसूस होता है तो आज मैं आपको उसकी एक्सेसाइज बताऊंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी पहली एक्सेस से पहली एक्सेस जो है वो है ट्रपेजियस का स्ट्रेच आप इस मसल को स्ट्रेच कर सबागें तो पहला स्ट्रेच आप करेंगे जो है ट्रपेसियस का स्ट्रेच उसके लिए आपको एक हाथ जो है की इस साइड की मेरी प्रॉब्लम में वो मुझे इस तरह से पीछे यहां रख देना है इस तरह से और मुझे इस तरह से यहां जो अपनी कर दन को थोड़ा सा नीचे opposite side में जुकाना है और दूसरे हाथ की मदद से थोड़ा सा मुझे over pressure देना है बहुत जादा नहीं देना क्योंकि उसमें बहुत pain हो सकता है क्योंकि already muscle सुझी हुई है तो आपको बहुत आराम से उसको stretch करना है 5 second के लिए आप उसे hold करेंगे और फिर आप इसे release करेंगे दुबारा से करेंगे 5 second का hold करेंगे and then release ये लगबग आपको 10 बार करनी है और पूरे दिन में आप इसके 2 sets कर सकते हैं तेखिए जब भी आप एक्सिसाइज स्टार्ट करेंगे अगर आपका सुझान जव है वो ज्यादा है तो आप पहले आइस पैक लीज़ेगा आइस पैक लेने के बाद आपको काफी release मिलेगा और फिर आप एक्सिसाइज कर सकते हैं पढ़ते हैं दूसरी नंबर की ओर दूसरी नंबर की जो एक्सिसाइज है वह है चिटीटा की एक्सिसाइज इसमें आपको इस तरह से खड़े हो जाना है और अपनी चिन को यहाँ इस तरह से पीछे की तरफ धकाब देना है यह जो है यह गर्दन की मसिल्स के लिए है वो इसको वर्क करवाएगी और यहाँ पर आपको हलका सा स्ट्रेच भी फील होगा जिससे आपकी जो यहाँ नसे है वो खुलेंगी देखिए इस तरह से आपको सीधा रगना है और रेफरेंस के लिए आप अपनी चिन पे इस तर से पीछे करिए और उसे होल करना है 5 सेकेंड्स और रिलीस यह भी आपको 10 बार कर दी है और पूरे दिन में आप इसे दो बार दो सेट्स इसे हम कहते हैं कर सकते हैं आगे आगे हम मैं आपको बताऊंगी नर्व यानि नस की एकसराइज हमें कैसे करनी है उसके लिए आपको और हमारे हाथ वो तीन नस साहिए करती है तो पैली इस पर बहुत प्रदार करनी है और आपका जो आपकी जो गरदन हो इस तरह से पीछे करना है और फिर इस तरह से आपको करना है इस तरह से करिए 5 सेकिंड होल्ड और फिर वापस जब आप यह करेंगे तो आपको हो सकता है थोड़े symptoms आए थोड़ा सा आपको जादा मतलब aggravate हो तो आप क्या कर सकते इसको angle को कम कर सकते और यहां से इस तरह से अपनी exercise जो है वो continue कर सकते तो जब भी आप यह इस तरह से सीधी position होगी तब ही आपको यह जो करदर है वो इस त आपको यह exercise समझ आ गई होगी और अगली जो exercise हम करेंगे वो है अडला नफ के लिए अडला नफ के लिए आपको यह वाली position लेनी है इस तरह से इस तरह से आपको चश्मा पहनना है उल्टा जो मेरा हाथ है आप उसकी position इस तरह से देख लीचे ठीक है यानि यह position आ गई और और फिर आपको इस तरह से opposite side अपनी करदन कर देनी है 5 second के लिए आप इसे hold करेंगे और फिर इसको इस तरह से आप release करेंगे तो आपको यह exercise इस तरह से करनी है लगपक दस बार आप इसके counts करिएगा पूरे दिन में आप इसके 2 sets कर सकते हैं यह भी बहुत relieving exercise है आपको इस इस तरह से अपना जो हाथ है वो उठाना है और इस तरह से यहां यू यह जो है वो पीछे करना है तो जब आप यह इस तरह से करेंगे तो आपको काफी अच्छा जो है stretch पीलोगा ठीक है अगर आपको यहां पीछे में काफी दर्द होता है तो आप इस दोर से आगे ला सकत और अपने इस तरह से गर्दन को आपको पीछे करना है और फिर आपको इस तरह से लेस करना है फिर सब इसको यू करेंगे और फिर आपको इस तरह से करना है तो जब भी आप यह करेंगे तो आपको यहां इस तरफ आगे की साइट पर अच्छा सा स्ट्रेच आएगा नस्थ की जो ग्लाइडिंग है ग्लाइडिंग मतलब नस्थ जो है आगे पिछे आगे पिछे होगी उसको नूट्रिशन मिलेगा उसकी जो प्रॉब्लम है नस्थ की वो काफी हद तक रिलीफ हो जाएगी आपको यह एक्सराइज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर फिर भी आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इसे कॉमेंट सेक्षन में लेख सकते हैं यह बहुत ही अच्छी और सेफ एक्सराइज है आप इसे ज़रूर ट्राय करें तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेर करें जिन लोगों कोई प्रॉब्लम है और अगर चैनल के नहीं है तो सब्सक्राइब करतीजेगा थांक्यू और आव नाइस जेए